तो आपने देखा कि हम कैसे जो है वो चीज़ों को मैनेज कर रहे हैं, ठीक है। हम यहाँ पे वापस आते हैं एंड हम अभी चेक करवाते हैं कि हमारी वैल्यू कि हमें जितनी कितने जो है वो टेक्स्ट फील्ड चाहिए। हम यहाँ पे वापस आएंगे एंड डॉट की अप का एक हैंडलर बनाएंगे, ठीक है। एंड हम एक फंक्शन चलाते हैं हम एंड हम उसे कहते हैं जो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट है, ठीक है। If if condition चलाएंगे हम uh, हम चेक करवाएंगे कि जो भी this sorry जो भी पर्टिकुलर uh, हमारा एलिमेंट है this dot val dot length, जो भी uh, हमारी वैल्यू आएगी करंट uh, ऑब्जेक्ट की, वो अगर लेस देन हो या इक्वल्स टू हो uh, किससे, जो हम वैल्यू uh, दे रहे थे फॉर इंस्टेंस uh, उसी जो है वो पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट का this dot A double T R attribute and हम देंगे sorry min length, sorry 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 min length नहीं, यहाँ पे हम पर पूरा ऑब्जेक्ट देंगे मिन min length, ठीक है। जब इसके बराबर हो एंड जो हमारा ये एलिमेंट है वैल्यू जो है लेस देन और इक्वल्स टू जो यूज़र वैल्यू दे रहा है वो मिनिमम, जो हम ये मिनिमम दे रहे हैं उससे ज़्यादा हो, सॉरी ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक है। तो वो क्या करे, पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करे, this dot next dot remove, ठीक है, उसको रिमूव कर दें। वापस जाते हैं, रिफ्रेश करते हैं, one two three four five six, ठीक है। आप देख सकते हैं कि जैसे ही सिक्स या सिक्स से ज़्यादा मिले उसने रिमूव कर दिया। अगर आप ये लाइन यहाँ से हटाएंगे, इफ़ की लाइन जो हमने अभी बनाई ये हटाएंगे, यहाँ से जाके रिफ्रेश करते हैं तो आप देख सकते हैं जैसे ही हम सिक्स से ज़्यादा भी काउंट करेंगे तो वो लाइन को रिमूव नहीं कर रहा। That's why हमने ये लिखा हुआ था, ठीक है। अब यहाँ भी जो है वो चेकिंग करवा सकते हैं इफ़ के ज़रिए। जैसे ही फोकस इन हो तो यहाँ पे भी आप वैल्यू चेक करवा सकते हैं कि जो वैल्यू आ रही है हमारी min length की वो not equals to हो, ज़ीरो भी ना हो, एंड जो min length की वैल्यू आ रही है वो ग्रेटर देन हो ज़ीरो के and min sorry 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 ठीक है, एंड लगेगा, मैं सिर्फ बताता जा रहा था कि एंड लगेगा, ठीक है। min length की ग्रेटर देन हो वैल्यू एंड यहाँ पे भी एंड आप लगाएंगे मिन अंडरस्कोर लेंथ की वैल्यू, यहाँ पे जो आप जो है वो करंट ऑब्जेक्ट देंगे जो भी आप देना चाहें। बहरहाल चीज़ें आप ऐसे मैनेज कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे मैं जो है थोड़ा सा वो कॉम्प्लेक्स जो है वो कोडिंग हो गई, because की अप का फंक्शन भी वहीं चल रहा है, ब्लर का फंक्शन भी। बहरहाल थोड़ा सा ये जो है एग्जाम्पल था, थोड़ा सा ओवरव्यू था कि आप जो है वो चीज़ों को कैसे मैनेज कर सकते हैं यूजिंग jQuery। मुझे सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you for watching. खुदा हाफिज़।